आजकल धर्म में एक चीज होती है कि लोगों पर देवी देवता आजाते हैं माराज जी इसके बारे में थोड़ा बताओ और आपका तर्क एक बहुत अच्छा है आप ये कह रहे हैं कि माराज जो हिमाले पर हजार हजार वर्ष तपस्या करते हैं अब हजार वर्ष तो सत्युक्त्रेता द्वापर में होती थी पर कल्यूग में भी कई लोग ऐसे हैं जो हिमाले में रहते हैं इतना तब करते हैं भोजन छोड़ देते हैं व्रत नियम का पालन करते हैं उन पे तो देवता आते नहीं और ग्रह ग्रस्तियों में उल्टा सिदा खाने पीने वाले सब प्रकार के विंजनों में रहने वाले सब प्रकार की स्थितियों में आने जाने वाले संसार के भोग विलासों में रहने वाले उन पर बहुत जल्दी भगवान आ जाते हैं और नवरात्त्री के समय तो वैश्णव जनों को मंगल पावन नौ दिवस के ये मंगल नवरात्त्री का दिवस है उसकी बहुत-बहुत मंगल काम नवरात्त्री में तो होता है जागरण आदी होते हैं जगर आता होते हैं तो महाराज किसी में देवी आ गए किसी में गण आ गए हम तो इस बात को कहते हैं लोग हमारी पीछे पड़ जाते हैं फिर हमारा विरोध करते हैं कि महाराज जी ऐसा बोल रहे हैं व्यासमंच से देवी देवताओं को हम ही मिले आने के लिए और दूसरी बात भगवान केवल आपके और मेरे नहीं है यह आठ अरव तो केवल मानवों की जनसंग क्या है जलचर जीव कितने हैं आकाश में उड़ने वाले पक्षी कितने हैं वन में कितने पशू हैं ठाकुर जी सब के हैं और इतने खरवों अरवों जन मानस में और यह भी एकाद जन मानस नहीं है भगवान के एक रोएं कूप में हमारी प्रत्वी जैसे करोणों प्रत्विया हैं हमको पता ही नहीं है उनके बारे में और ठाकुर जी सब के हैं उसमें भी मुझे पर भगवान आ गये मुझे देवी देवता आ गये मैं इतना पवित्र हूं जब लोग बिल्कूल साथधानि से कथा में बैठें तो नासिक में जब एक महिना की कथाहोई तो उसे एक महिना की कथा में हमने हर दिन दत्तात्रे जी के एक गुरु के विशे में कुछ कहा दत्तात्रे जी के एक गुरु है ब्रंगी कीट ब्रंगी कीटे कीडा होता है और वो कीडा क्या करता है वो दूसरे छोटे-छोटे कीडाओं को पकड़ के ले जाता है है कि उसका दर्शन करते करते वह ब्रंगी कीट बढ़ता है है कि कीड़ों को पकड़ कर अपने डालके अपना रौधर रूप कुद्र भेभीत करने 24 में 3 कीड़ां को और कुछ सोच सोचने भीर नहीं नहीं देता है। Ch subjectiva for लगता है कि हम भी इसी के तरह है me कि ऐसा ही हम आप सबके साथ कभी-कभी होता है। हम जिस को बहुत चिंतन करते हैं या जिसके जिसको देखते रहते हैं, जिसके पास जाते हैं, जिसके पास बैठते हैं, कभी-कभी psychologically हमारा दिमाग जो है, उसकी चीज़ें capture करकर करके हमको उसके जैसा बनाता है। नवरात्त्री में वृत रखते हैं, नौ दिन, नौ देवियों की पुजा करते हैं, फिर जगराता में जाते हैं, आदी-ादी इन सब भाव़ों में रहते हैं, तो हमारे mind को और कुछ सोचने को मिला यह नहीं, उसी चीज़ में रहते-रहते-रहते-रहते-रहते फिर ऐसा भाव प्रगट कर देता है कि मुझमें ही देवी आ गई है, मुझमें ही देवता आ गई हैं। ron और भिया, आते भी होंगे ना, तो हमारी बहुत ध्यान से सुनियागा बात, गण जरूर आजाते हूंगे देवी देवत नहीं आते हूंगे। हर देवी के करोणों करोणों गन रहते हैं साथ में वो जरूर आ जाते होंगे कभी और उनका आना कोई उसकी विशेष्टा ऐसी नहीं है इसलिए इन विशेयों में जादा ना जाया जाए फिर एक तो फिर मुझसे किसी हिमाचल के व्यक्ति ने उत्राखंड के व्यक्ति ने क आप हमारे यहां आकर के देखिए हमारे यहां देवी आती है हमारे यह देवता आते हैं पर वहां देवी देवता किसी मानव में नहीं आते हैं वे देवी का स्वरूप धारन करके हिमाचल में मैंने दर्शन किया है वहां देवी का स्वरूप बना करके पालकी लेके जाते ह जो विराजमान स्वरूप है उसमें ऐसा आवेश आता है कि वो बिना किसी को उठाए ही गूमने लगती है आदी-आदी ऐसा होता है तो ऐसे कुछ तत्व कुछ भाव तो होते हैं पर हम मानव इतने शुद्ध नहीं कि हमारे उपर देविदेवता आएं इसलिए इस बात में ज़्यादा नहीं पड़ना चाहिए फिर किसी का प्रश्न है कि भक्ति पत पर चलते-चलते बीच-बीच में आपका रुची या मोह कम हो रहा है विश्व के प्रति अब पता नहीं यहीं लिखा है शायद संसारिक जगे में ध्यान भंग हो रहा है तो उसको कैसे एकाग्रत करें मतलब अब इनका प्रश्न यह है कि भक्ति पत पर चलते-चलते संसार से अगर ध्यान भंग हो रहा है तो क्या करें तो भाई संसार से तो ध्यान बंग हो गाई संसार तो छूटेगा ही अब आप चाहते हैं कि संसार भी रहे और भक्ती भी रहे तो एक मियान में दो तलवार कैसे रहेंगे एक ही के रह पाओगे और उनों पर रह लेते हैं कई लोग बड़े वर्सटायल होते हैं वो संसारी भावों में भी रह लेते हैं और भक्ती भाव में भी रह लेते हैं गिरेंगे एक दिन दो घोडे पर धरके दोड़ोगे तो एक दिन गिर जाओगे इसलिए एक एक एके रहो हाँ ये जरूर कर सकते हो कि आप मानसिक भाव से आध्यात्मक रहो और बाहिये भाव से संसारी रहो, एक नाटक आडंबर जैसा करदो संसारी होने का, वो तो संभव है, जैसे अभी हम उल्टा करते हैं, हम क्या करते हैं? हम हैं तो संसारी, पर दिखाते कैसे हैं कि हम वैश्नव हैं, हम भक्त हैं, हम ठ वास्तविक्ता में कैसे रहो वोले परम वैश्नव रहो पर दिखाओ कैसा कि आप तुम्हा संसारी हो दिखाओ संसारी रहो वैश्नव हो उल्टा करते हैं हम रहते संसारी हैं दिखाते वैश्नव हैं वो गलत है रावन राक्षस है पर संत बनकर के आया सिता जी कारण करने इस इसलिए संसार यदि छूट रहा है तो यह तो होगा आप दोनों नहीं समाल सकते बस हाँ यह कि करतव्यों को पूरुन करना है वो तो आपको आध्यात्मे की स्थिति विवेक परदान करेगी उसी से आपका संभव हो पाएगा करतव्य निवृत्ति उर्दपुन लगाते हैं तो क्या लाल जी की प्रती आडंबर है नहीं ऐसी कोई बात नहीं है हम इसका उत्तर दे चुके हैं आप एक स्वरूप तिलक धारन कर सकते हो दिक्षा के बाद गुरू प्रदत्त जो तिलक स्वरूप है वो धारन करो फिर आपका अगला भाव क्य है जब परिवार की सदस से हमसे पूछते हैं कि तुम लोग यह तिलक या तुलसी माला क्यों धारन करते हो और किसलिए धारन करते हो तब हम उनसे कहते हैं कि हम तुलसी माला और तिलक लाल जी को प्रसंद करने के लिए धारन करते हैं तो वह हमसे कहते हैं कि यह तो आडंब व्यस्णी व्यक्ति घुणा उडाता है मदिर हापान करता है दुनिया बरके उल्टी सीद्tech काम करता है मुर्गाः खाषेत जाने क्या करता है लोग उसको समझाते हिं कि नहीं । यह जहा ret कभी नहीं छोड़ता ऐसे भक्त को होना चाहिए आपकी वैश्णव भक्ति पर कोई प्रश्ण चन्न उठाए तो एक कांचा चुनों दूसरे से ने कारों ठीक है नहीं करेंगे लेकिन करो उससे इतनी चिंतित क्यों होते हो देखो यह बात हम नहीं कह रहे हैं स्वेम